Hello friend, welcome back to with welcome back to E learning with Heena ma'am channel. आज का जो सेशन है काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा तथा आज कुछ खास है जो हर क्लास से अलग है, यानी आज कुछ ऐसा है जो हर, हर क्लास में नहीं होता, मतलब हर क्लास से अलग आज की क्लास है। आप थंबनेल देख ही पा रहे होंगे, इसमें है एडवर्टाइजमेंट TGT PGT 2022। ठीक है, इसमें क्या है कि सीट कम है, तैयारी कैसे करें। तो यानी अब सबसे बड़ा कन्फ्यूजन जो स्टूडेंटों को हो रहा है वो यही हो रहा है और तैयारी के लिए इधर उधर हाथ पैर फेंक रहे हैं। तो अभी इधर उधर हाथ पैर फेंकने से अच्छा आप क्या करें कि कस्तूरी मृग की तरह बने, यानी अपने ही अंदर झांकें और अपनी तैयारी को और मजबूत करें। काफ़ी दिनों से सोच रहे थे कि इस पर एक चर्चा की जाए, बट अभी के जो एडवर्टाइजमेंट है उन्हें देख देख कर और अभी के जो वीडियो चैनल उन्हें देख देख कर लग रहा है कि हाँ इस पर अभी वार्ता बहुत ज़रूरी हो जाती है। तो आज हमने आ, मतलब लाइव क्लास सोचा था, बट लाइव क्लास इसलिए नहीं ली क्योंकि हमारा इधर का शेड्यूल कुछ निश्चित नहीं होता है कि कब हमारे पेन होने लगे या कब कोई स्थिति बिगड़ जाए। तो चलिए आज का जो सेशन है उसकी शुरुआत करते हैं और यहाँ पे देख लेते हैं, आप सबको याद होगा और आप हम सबको आम मतलब जब इसको देखें वीडियो को, जब कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि इतनी ही वैकेंसी है मेरे ख्याल से। तो तो चलिए पहले देख लेते हैं हम क्या है वैकेंसी, प्रेजेंट में कितनी वैकेंसी है हमारे पास। यूपी TGT PGT की बात हो रही है यहाँ पे, और कोई TGT PGT नहीं है, ठीक है, क्योंकि हमारा टारगेट ही यूपी TGT PGT है। इसका पैटर्न मतलब इसका पैटर्न इसके सब्जेक्ट में छिपा है। अगर आप हल्की सी भी तैयारी करते हैं तो आपका यूपी TGT PGT आपके हाथ में होता है, ठीक है। अगर यूपी अगर अगर आपको वैकेंसी मतलब चाहिए ही चाहिए तो यूपी TGT PGT ही एक ऐसा रास्ता है जिसमें जल्दी और इजी आपको नौकरी मिल सकती है। क्योंकि आपका टीजीटी की बात करें तो यहाँ पे इंटरव्यू नहीं है, अगर पीजीटी की बात करें तो यहाँ पे इंटरव्यू है, तो इंटरव्यू है बट इसका रिटन जो है थोड़ा सा इजी आता है इंटरव्यू की वजह से कि इंटरव्यू में ज़्यादा लोग सेलेक्टेड पहुँच सकें, ठीक है। यहाँ पे इसका जो रिटन है वो थोड़ा टफ आता है क्योंकि यहाँ पे वही छटनी करनी होती है जिससे कि कट ऑफ में कट ऑफ में आधे जितनी जैसे संख्या है बाईस की तो कट ऑफ में आपका तिगुना बस पहुँच जाए, ठीक है। तो इस तरह से कट ऑफ इतना ऊपर लिया जाता है, पेपर का पैटर्न भी टफ रखा जाता है जिससे कि पास कम हो सके, फिर कट ऑफ भी इस हिसाब से रखा जाता है जितने कैंडिडेटों की डिमांड है उतने ही आ पाएँ। तो यहाँ पे हम बात करते हैं बालिका वर्ग की, ठीक है। फिर यहाँ पे करते हैं गर्ल्स की, यानी बालिका वर्ग की। अगर बालक वर्ग की बात करें तो सबसे पहले आपकी आती है जनरल कैटेगरी, जिसको हम अनरिजर्व कोटा बोलते हैं। अनरिजर्व क्यों है? क्योंकि आपको रिजर्व कोटा में तो सीट अपनी मिलेगी मिलेगी। अगर आपके मार्क्स अच्छे हैं, आप अच्छे मार्क्सों से गेन कर रहे हैं तो आपको अनरिजर्व कोटा में भी सीट मिलेगी। यहाँ पे आपकी कितनी है बालिका वर्ग में बारह, इक्कीस, बारह और ज़ीरो सात, ठीक है। तो ये टोटल कितनी हो जाती हैं? चालीस, यानी गर्ल्स में कुल चालीस सीटें हैं जिस पे हर किसी को फाइट करनी है। अब बात करते हैं यहाँ पे बॉयज़ की, तो यहाँ पे सेवेंटी सिक्स, दूसरे कॉलम में आपका इकतालीस थी, यानी आपका ओबीसी करके कुछ था, और तीसरे में आपकी बाईस थी जिसमें एससी और एसटी कोटा था। अगर यहाँ पे कोटा की ना बात करके हम सीधे अमूमन सीटों की बात करते हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, क्योंकि हमें यहाँ कोटा नहीं, हमें तो सीटें देखनी है। क्योंकि अगर बात की जाए किसकी, बालक वर्ग की और बा, बात की जाए बालिका वर्ग की, तो बालक वर्ग में कितनी सीटें हैं आपकी वन थर्टी नाइन, ठीक है, और बालिका वर्ग की में कितनी सीटें हैं, चालीस हैं। तो यहाँ कंपटीशन अधिक हो जाएगा, यहाँ कंपटीशन कम होगा। कि बट यहाँ पे होगा क्या कि यहाँ पे सीटों की संख्या अधिक है तो फॉर्म यहाँ ज़्यादा अप्लाई होंगे यहाँ की अपेक्षा, ये बात आप नोटिस करके चलिएगा। तो इसकी मेरिट कम जाएगी इसकी अपेक्षा, क्योंकि फॉर्म जहाँ ज़्यादा अप्लाई होंगे वहाँ पे क्या होगा, कंपटीशन अपने आप बढ़ जाएगा। तो टोटल कितनी पोस्ट हैं दोनों की मिला के, तो आपकी है वन सेवेंटी नाइन, यानी वन सेवेंटी नाइन हमारे पास सीट है। एक सौ उन्यासी सीटों पे हमें क्या करना है, एक सीट अपनी सेलेक्ट करनी है। अगर आपने गर्ल्स में डाला है तो चालीस सीटों पे, अगर आपने बॉयज़ में डाला है तो एक सौ उनतालीस सीटों पर आपको अपनी सीट सेलेक्ट करनी है। तो यहाँ पे अगर बात की जाए कि आप अपनी चीज़ सीट कैसे सेलेक्ट करेंगे, उससे पहले हम बात कर लेते हैं आपकी पीजीटी की। अगर पीजीटी की बात की जाए तो पीजीटी HOME SCIENCE में अगर देखें और सब्जेक्टों में HOME SCIENCE में देखें तो केवल और केवल बालिका वर्ग होता है, तो उसमें आपकी जनरल कैटेगरी यानी अनरिजर्व में पाँच हैं, ओबीसी या ऐसी कुछ भी था उसमें एक थी, तो टोटल मिला के ये छः सीट थी, यानी टोटल मिलाकर छः सीटें हैं आपकी पीजीटी में। तो यहाँ कंपटीशन अपने आप हार्ड हो जाएगा और आपका मेरिट भी अच्छा खासा जाएगा। उसके बाद अकेडमिक यहाँ पर टकराएगा, क्योंकि जिसका अकेडमिक अच्छा होगा उसे इंटरव्यू में इजीली नंबर दे दिए जाएँगे। तो यहाँ पे हर चीज़ देख कर चलनी है, हर पायदान को देख कर चलना है। तो मेरा तो सजेशन यही रहेगा कि आप टीजीटी पर इतना फोकस करो, इतना फोकस करो कि पीजीटी ही निकल जाएगा। और इंटरव्यू तो ये है कि इंटरव्यू तो कभी-कभी होता है कि अकेडमिक भी टकरा जाती है, जैसे आपके मार्क्स अच्छे हैं आपके पास अकेडमिक नहीं है तो हो सकता है इंटरव्यू अकेडमिक की वजह से आपको मार्क्स कम दें, ठीक है। तो फ्रेंड आज का इस यही सेशन बहुत खास हो जाता है। तो चलिए हम देख लेते हैं कि हमें करना क्या है कि जिससे कि हमारा टीजीटी निकल जाए इजीली, और तथा हमें ये फालतू के मतलब रोज़ यूट्यूब पे ये रोज़ नई नई खबरें और नई तरीके से हमें डरा कर वो करा जा रहा है वो ना हो। तो चलिए देखते हैं हमें करना क्या है, क्योंकि ये खास मैंने वीडियोस अप मतलब उन स्टूडेंटों के लिए करी है जो मतलब इस तरह डर रहे हैं कि पाँच तारीख को क्या होगा, कि आपके परीक्षा केंद्र निर्धारित हो जाएंगे या इस तरह की किसी भी अफवाह में ना पड़े और आप अपनी तैयारी पर ध्यान दें। क्योंकि फ्रेंड अगर आपने इन इन चीज़ों को फॉलो किया है ना, तो अगर आपने इन इन चीज़ों को फॉलो किया है ना, तो आपका सिलेक्शन कोई रोक नहीं सकता। तो कौन कौन सी चीज़ें हैं जिन्हें आपको फॉलो करना है तो आपका सिलेक्शन कोई रोक नहीं सकता। फ्रेंड तो यहाँ पे बात कर लेते हैं कि क्या आपने, आपको अब तक के पहला क्वेश्चन बनता है यहाँ पे, क्या आपको पता है, क्या आपको पता है, क्या पता है कि अब तक कितनी बार यूपी टीजीटी हो चुका है? ठीक है, अब तक कितनी बार यूपी टीजीटी हो चुका है? ठीक है, यूपी TGT PGT हो चुका है। क्या आपको ये पता है? तो क्या पता है आपको? आपको ये पता है कि आपने अब तक के कितने TGT PGT पेपर लगा लिए हैं? क्या आपने क्या आपने अब तक जितने प्रीवियस ईयर, ठीक है, ऐसे शॉर्टकट चलते हैं, प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पेपर हैं क्या आपने अब तक लगा लिए हैं? ठीक है, क्या आपने अब तक दो प्रैक्टिस सेट पूरे कर चुके हैं? बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन बन जाते हैं जो आपकी तैयारी की नींव रख रहे हैं यहाँ पे। तो अगर आपने नहीं करा ये सब तो आज से लग जाइए बिना किसी देरी के। ठीक है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपरों की जो आपको बहुत सारे यूट्यूबर हैं जिनके मतलब चैनल पे पड़े ही हैं, मैं नहीं कहती कि आप हमारे चैनल का देखिए, बट आपको जिसके चैनल का पसंद हो उसके चैनल से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देखिए, जिससे कि आपसे एक भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर छूटे नहीं। ठीक है, और दूसरा आपको करना क्या है कि आपको खुद पता होना चाहिए कि आपका यूपी TGT PGT कितनी बार हो चुका है। तो चलिए यहाँ पे देख लेते हैं आपका यूपी TGT PGT कितनी बार हो चुका है। तो यहाँ पे बात करते हैं, यहाँ पे 2003 में हो चुका है, 2004 में हो चुका है अब तक, ठीक है, 2005 में हो चुका है और 2006 में हो चुका है आपका। ठीक है, यहाँ पे फिर 2009 में हो चुका है और आपका 2009 के बाद अगर बात की जाए तो 2013 में भी हो चुका है, तेरह के बाद बात की जाए तो 2016 में भी हो चुका है, 2021 में अभी आपके सामने ही हुआ है, 2022 में होने वाला है। तो यहाँ पे कम से कम अगर देखा जाए तो वन टू थ्री फोर और ये फाइव सिक्स सेवन और 2021 का मिलाकर एट बार, अब तक कितना एट बार क्या हो चुका है आपका TGT PGT हो चुका है। तो जब आठ बार TGT PGT हो चुका है तो आठ प्रैक्टिस सेट तो यही हो गए, सोलह प्रैक्टिस सेट हो गए ये आपके लगाने के लिए कि आपको TGT PGT के दोनों के प्रैक्टिस सेट लगाने अपने सब्जेक्ट के। एक बात और यहाँ पे कॉमन हो जाती है कि आप, आपका अब भी सब्जेक्ट डिसाइड नहीं है, क्या आपने दो से अधिक सब्जेक्टों से यानी एक या दो से TGT PGT डाल रखा है तो आपको खुद में ही कन्फ्यूज़न रहेगा पेपर टाइम तक। आप यकीन मानिए जब आप अगला TGT PGT में बैठेंगे तब ये कन्फ्यूज़न आप हटा पाएंगे। अगर आपने डाल दिया है तो अभी से या तो एक सब्जेक्ट पे फोकस कर लीजिए या फिर आने वाली फिर नई वैकेंसी की तरफ देखिए, क्योंकि अभी क्या होगा कि एक सब्जेक्ट जिसने एक ही सब्जेक्ट से आपका टीजीटी और पीजीटी डाला है उसने बेस्ट काम किया है। आपको थोड़ा सा ये बात गलत लग रही होगी बट ये सही भी है, क्योंकि आप एक सब्जेक्ट पर महारत हासिल कर सकते हैं। हो सकता है आप दो से अधिक कर लें, क्योंकि एक परसेंट इंसान कर लेता है, तो हम ये कह सकते हैं हाँ कि उसने कर लिया, तो ज़रूरी नहीं है कि कॉमन हो ये, यानी हर कोई कर ले, ये ट्रेंड नहीं है कि हर कोई कर लेगा। भाई सौ में से जो होते हैं आपको पता है अपवाद तौर पे एक या दो ही व्यक्ति होते हैं, मगर जो कॉमन बात कही जा रही है यहाँ पे कॉमन कही जा रही है कि आपका जब सब्जेक्ट एक होगा तो आप अच्छे से पीजीटी और टीजीटी दोनों को देख सकेंगे। अगर आपका सब्जेक्ट मतलब एक नहीं है तो आपके लिए थोड़ा सा टफ हो जाएगा, अगर आपका टीजीटी में अलग बनता है और पीजीटी में आपका अलग बनता है, ठीक है, पीजीटी में आपका अलग बनता है तो थोड़ा सा टफ हो जाएगा आपके लिए तैयारी करना। तो हम यहाँ ये नहीं कह रहे कि आप अपने फॉर्म को निराशा में डाल दो या अपने फॉर्म से निराश हो जाओ, नहीं नहीं, आपने जो भी डाला है वो बेस्ट डाला है और बस उसकी ही तैयारी कीजिए, बट इतना ध्यान रखिए कि आपको कमांड होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे आपने ये बात कर ली। अब हमें क्या करना है कि आपको जो कराई जा रही है सिंहासन सीरीज़ उसे हल्के में ना लें, क्योंकि वह आपको डेढ़ सौ में से कितने क्वेश्चन देकर जाएगी, तो यकीन मानिए कि वो आपको डेढ़ सौ में से आपको एक सौ बीस तक क्वेश्चन दे जाएगी। और हमें लाने कितने हैं, सौ क्वेश्चन लाने हैं, मात्र हमें सौ क्वेश्चन लाने हैं। हाँ, आप किसी भी कैटेगरी में हो, किसी भी आप कैटेगरी को बिलोंग करते हो, मैं नहीं जानती, बट आपको सौ क्वेश्चन करके आने ही आने हैं, वो भी राइट वाले, ठीक है। यहाँ सौ क्वेश्चन कौन से होंगे, डेढ़ सौ में सही वाले होंगे, क्योंकि आपको क्या है कि अगर किसी भी कैटेगरी में हो, अगर जनरल में सीट खाली है यानी अनरिजर्व कोटा में सीट खाली है तो आप उसमें आ जाएंगे। तो आपको क्या करना है कि सौ क्वेश्चन सही करके ही आने हैं, ये बात आप बिल्कुल निश्चित करिए। तभी तो हमने पिछली बार रखा था टारगेट हंड्रेड प्लस, हंड्रेड प्लस, इस बार का भी यही टारगेट है कि हंड्रेड प्लस, क्योंकि हंड्रेड प्लस होगा तो आप अपने आप में सुरक्षित रहेंगे। और जो सिंहासन सीरीज़ है वो आपको हंड्रेड प्लस क्वेश्चन फंसा के देगी, इस बात की गारंटी है, क्योंकि उसी में से आएंगे। क्योंकि हो सकता है थोड़ा सा उसमें से लैंग्वेज थोड़ा सा बदल दी जाए, बट आपका आंसर वही रहेगा, पूछने का फॉर्मेट चेंज हो सकता है, आंसर नहीं। तो आप क्या करें कि बस तैयारी को ध्यान रखें और तैयारी का ही ध्यान रखें। और अब तक नहीं लगे तो अब लग जाइए, क्योंकि आपके पास अठारह प्रीवियस ईयर के प्रैक्टिस मतलब अठारह प्रीवियस ईयर के पेपर, उसके बाद आपको दो प्रैक्टिस सेट लगाने मेरे साथ, दो प्रैक्टिस सेट बिना बात नहीं बनेगी। एक प्रैक्टिस सेट हमारा कंटिन्यू चल ही रहा था, उसके हमने नाइन तक प्रैक्टिस सेट देख लिए हैं, जल्दी ही हम दूसरा प्रैक्टिस सेट स्टार्ट करेंगे जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तथा आप कुछ प्रैक्टिस सेट पहले के पड़े हुए हैं तो आप जाकर देख सकते हैं अगर अच्छा लगे तो। तो यहाँ पे इसी बात को हमने कहा है कि यहाँ पे सीटों का बस याद रखना है कि वन थर्टी नाइन आपकी किसमें है, बॉयज़ में है और गर्ल्स में चालीस है। तो आपको यहाँ आपको लग रहा होगा कि यहाँ कट ऑफ ज़्यादा जाएगी, बट कट ऑफ अमूमन यहाँ जाएगी क्योंकि यहाँ वैकेंसी अधिक थी तो फॉर्म यहाँ अप्लाई अधिक हुए होंगे, इस बात की गारंटी है। और यहाँ वैकेंसी कम थी तो फॉर्म यहाँ कम अप्लाई हुए होंगे तो गर्ल्स में कट ऑफ कम जाएगी, निश्चित है। बट कितना भी कम जाए हमें तो हंड्रेड प्लस के अं-, मतलब अंदर नहीं, हंड्रेड प्लस के बाहर नहीं जाएं तो हंड्रेड प्लस के इतना भी अंदर ना चले जाएं कि हम कट ऑफ से भी बाहर हो जाएं। तो हमें तो हंड्रेड प्लस लेकर चलना है जिससे कि हम कट ऑफ में बने रहें। तो आज का सेशन हमारा इसी बात पर था क्योंकि काफ़ी दिनों से सोचा जा रहा था कि क्या करा जाए। बात मान लो TGT PGT में सीट लेकर ही जाएंगे, ठीक है, क्योंकि अगर TGT PGT में सीट चाहिए तो ये आपको मतलब फॉलो करना ही पड़ेगा, चाहे खाने के साथ करो, धोने के साथ करो, नहाने के साथ करो, पर आपको सुनते रहना होगा। क्योंकि आपको अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आपने अब तक नहीं लगाए तो लगा लीजिएगा, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। उस जो सिंहासन सीरीज़ है वो आपको सौ प्लस क्वेश्चन फंसा कर देगी, इस बात की गारंटी है। एंड हंड्रेड प्लस आपको सिंहासन सीरीज़ से ही मिलेगी, इसीलिए उसका नाम ही सिंहासन सीरीज़ है। तो आज के सेशन में बस हमें यही बताना था और कुछ नहीं। अगर आपको वीडियो सही लगा हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा तथा अपने सब्जेक्ट को अब डिसाइड कर लीजिएगा, अब तक नहीं करा हो तो। अगर आपका TGT PGT में एक सब्जेक्ट बनता है तो आप ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में, जिसका एक से अधिक से डाल दिया है वो भी बताइएगा, जिससे कि अभी लास्ट में हमें लगे कि हाँ इस वाले सब्जेक्ट में मतलब आपकी कैसे क्या है, तो थोड़ा सा स्टडीज़ करके उनमें से एक को सेलेक्ट करके उस पर कमांड करवाई जा सकती है। तो चलिए देख लेते हैं, क्योंकि हर बार हर सब्जेक्ट का एक अपना नेचर होता है और वो अपने अपना नेचर के अकॉर्डिंग आपसे नीड रखता है कि आप क्या उसे दे रहे हैं, क्या कैसी तैयारी कर रहे हैं। तो ये बहुत ज़रूरी होता है कि आपका सब्जेक्ट कैसा है, उससे बनने वाले क्वेश्चन किस तरह से बनते हैं हर साल, ये आपको देखना ज़रूरी होता है। इसलिए हमने कहा है कि हर कोई अपने पहले प्रीवियस ईयर के पेपर पेपर लगाए। अगर उन पेपरों को लगाने के बाद अगर Home Science सब्जेक्ट में आपको फिर भी कोई क्वेरी रहती है तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में पूछिएगा, क्योंकि आपके सब्जेक्ट की आप नेचर समझिए, कहाँ से क्वेश्चनों को अधिक पूछता है।
जैसे यहाँ पे बात कर लेते हैं टीजीटी की। टीजीटी क्या करता है आपका? टीजीटी आपका प्रसार शिक्षा से बहुत पूछा है। बायोलॉजी क्या इसमें अमूमन तीन से चार क्वेश्चन मिलेंगे और यहाँ पे प्रसार शिक्षा से, आपका पट्टियों से, प्राथमिक चिकित्सा से और आपका वस्त्र से, मतलब हर पाँचों या छहों ब्रांचों से इसके क्वेश्चन आपको अमूमन मिल जाते हैं। जबकि यहाँ पे बात की जाए पीजीटी की, तो वहीं पीजीटी क्या करता है कि आपका ह्यूमन साइंस को बहुत अधिक पूछता है, क्योंकि पूछता है क्योंकि उसके सिलेबस में है ही यही। फिर उसके बाद वस्त्र प्रधान से एक थोड़ा सा उसका चाइल्ड डेवलपमेंट वाले पार्ट से, तो इस तरह से उसके क्वेश्चन बनते हैं। बट पीजीटी के लिए आपको बायोलॉजी अच्छी आनी चाहिए, मानव विज्ञान और जीव विज्ञान जिसको कहते हैं, जिसमें से ह्यूमन साइंस जिसको कहते हैं साइंस में, वो पार्ट आपका मजबूत होना चाहिए। और टीजीटी के लिए आपका प्रसार शिक्षा से लेके आपका प्रसार शिक्षा हुआ, आपका प्रबंधन हुआ और आपका खाने का हुआ, मतलब सारे पार्टों पर आपकी थोड़ी थोड़ी पकड़ होनी चाहिए, तभी आप टीजीटी निकाल सकते हैं। तो चलिए आज का हमें बस इतना ही बताना था कि हम इनकी नेचर समझिए तथा नेचर समझने के बाद अपनी तैयारी को देखिए कि आपकी तैयारी टीजीटी लायक है या पीजीटी लायक है। और फिर अपना सब्जेक्ट अगर आपने एक से दो, एक से ज़्यादा से डाला है तो ये देखिए आप कौन से सब्जेक्ट में आपका महारत है, तो आप उसी को पकड़िए, उसी को पकड़ के आगे चलिए, क्योंकि 2022 हमने कहा क्या है, खाली नहीं जाए। 2022 आपके कैरियर में कुछ ऐसा दे के जाए जो अचूक हो, अमूल हो, आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट हो, क्योंकि 2022 इस साल खाली नहीं जानी चाहिए। तो बस हंड्रेड प्लस, हंड्रेड प्लस एक ही बात आज भी कहेंगे जो पिछली बार कही थी, हंड्रेड प्लस, ठीक है, इससे आगे कुछ नहीं, हंड्रेड प्लस लाना है। ये आप बिल्कुल आज से ही ठान लीजिए कि हंड्रेड प्लस तो आपको रातों में नींद अपने आप उड़ जाएगी। तो चलिए बस आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद। अगर लगा हो कि ये समय आपका मैंने कीमती लिया, वो आ, मतलब आपके लिए भी कीमती रहा, तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि जो मैंने आपका कीमती समय लिया वो आपके लिए भी कीमती रहा या नहीं रहा। धन्यवाद। ठीक है, साथ धन्यवाद का मतलब होता है सादर धन्यवाद, आपको बता दें क्योंकि हो सकता है आपको ना समझ में आ रहा हो। ठीक है, आप सही है, क्योंकि हमने यही नहीं देखा कि हम एक डेढ़ हाथ से टाइप कर रहे हैं तो हमें यही नहीं पता हो रहा कि कर क्या रहे हैं। तो चलिए बस इतना ही, और सादर धन्यवाद के साथ वंदे मातरम।